Hey guys, welcome to physics in playground. तो देखो डॉक्टर साहब, अभी हम लोग पूरा का पूरा फिजिक्स का जो इम्पोर्टेंट फार्मूलाज है वो सारा कुछ देखेंगे, ठीक है। पूरा एक बार में फिजिक्स सारा कुछ कवर करते हैं। जो इम्पोर्टेंट फार्मूलाज है जो neet 2021 में पूछे जा सकते हैं उन पे ज़्यादा फोकस करेंगे। वो जो मैं बताऊंगा उसे आप लोग रटना, जो करना करो बट वो करके ही जाना है, ठीक है। अब वो neet में होता क्या है, 25 न्यूमेरिकल्स जो होंगे वो डायरेक्टली फार्मूला बेस्ड होंगे। जिन्हें फार्मूला आता है 25 क्वेश्चन neet में कंफर्म रख के देता हूँ मैं, 50 में 25 करके आओगे। 15 क्वेश्चन जो आएंगे वो होगा क्या चाहिए, conceptual plus formula based, conceptual plus formula based होंगे 15 न्यूमेरिकल, जिन्हें थोड़े कॉन्सेप्ट भी आने चाहिए, खास करके मैकेनिक्स के क्वेश्चन ऐसे होते हैं, और फार्मूलाज भी आने चाहिए। अगर कॉन्सेप्ट आता है कि ऐसे टेंशन टी लगता है और ऐसे एक्सेलरेशन लगता है और फार्मूला आता है F equal to M A होता है और ये मास है तो ऊपर में टेंशन टी लगेगा और नीचे में लगेगा एम जी, और एक्सेलरेशन अगर नीचे दे रखा है तब यहाँ पे कॉन्सेप्ट बोलता है कि टी के अपोजिट में एक्सेलरेशन है तो यहाँ पे होगा माइनस, ठीक है, इक्वल टू होगा M A, T minus M G equal to होगा एम ए। क्लियर है। अगर एक्सेलरेशन और टेंशन दोनों एक साथ है तब क्या होगा, T plus M G equal to M A, ठीक है, प्लस हो जाता। तो ये क्या है, ये एक फार्मूला भी है और एक कॉन्सेप्ट भी है। अगर कॉन्सेप्ट आता है, फार्मूला आता है तो ऐसे करके 15 क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। और 5 क्वेश्चन जो होंगे 50 पूछे जाएंगे, पर करने अपने को है 45 ही, ठीक है। 5 क्वेश्चन जो होंगे वो होंगे सिर्फ और सिर्फ समझ लो थोड़ा कैलकुलेटिव पार्ट ज़्यादा होगा, फार्मूला बेस्ड होंगे बट वो कैलकुलेटिव पार्ट बहुत ज़्यादा होगा, उसमें थोड़े कॉन्सेप्ट भी पूछे जाएंगे, जिसे हम लोग टफ लेवल तो नहीं कहेंगे, मोर देन एवरेज या above, just above average question बोल सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा एवरेज से थोड़ा सा लेवल हाई होगी, तो neet के लिए आप लोग टफ बोल लो, ठीक है। जेई एडवांस का क्वेश्चन ना समझना कि जेई एडवांस का वो लोग पूछ देंगे। क्लियर है। तो ऐसे रहेगा आपका neet का पैटर्न। तो अगर आप लोग सिर्फ और सिर्फ फार्मूला कर लेते हो, थोड़े मोड़े कॉन्सेप्ट आते हैं, तो आप लोग पंद्रह पंद्रह हटाओ दस क्वेश्चन ले लो, उसमें सिर्फ 10 ले लो 15 में से, और इधर के हो गए 25, तो टोटल करके आओगे 35 क्वेश्चन, ठीक है। टोटल करके आओगे 35 क्वेश्चन, मतलब होता है 140 मार्क्स, ठीक है, 140 मार्क्स। और फिजिक्स में 140 मार्क्स अच्छा स्कोर होता है। क्लियर है। और मोर देन 16 लाख स्टूडेंट neet 2021 दे रहे हैं, तो थोड़ा सा लेवल हाई जाएगा, ठीक है, neet का लेवल हाई जाएगा। अब हम देखते हैं फटाफट सब कुछ। अब यूनिट एंड डायमेंशन, तो यूनिट डायमेंशन में पहले डायमेंशन देख लो सारा कुछ, length, mass, time, electric current, temperature, luminous intensity. तो ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछेंगे कि इसका डायमेंशन क्या होता है। neet 2016 फेज 2 में क्वेश्चन पूछा गया, वो देख लेना, वहाँ से क्वेश्चन आपका बन सकता है, ठीक है। लिख देता हूँ NEET 2016 फेज 2 का न्यूमेरिकल सॉल्व कर लेना, समझ में आ जाएगा कैसे क्वेश्चन पूछते हैं। क्लियर है? तो एक क्वेश्चन आपका यहाँ पे डायमेंशन से हो जाता है कवर। रेक्टिलीनियर मोशन, रेक्टिलीनियर में मोशन में average velocity, average speed, instantaneous velocity, average acceleration, instantaneous acceleration किसे बोलते हैं वो देख लेना। मेन जो पूछेंगे वो लोग पूछेंगे रोटेशन, रोटेशन में होता है angular velocity, angular acceleration, torque. देखो चार चीज़ों में रिलेशन आपको आने चाहिए, moment of inertia, angular acceleration, angular velocity and torque. इन चार चीज़ों की रिलेशन है। एक लीनियर मोमेंटम लेकर के वो दे, या एंगुलर मोमेंटम लेकर के दे, या टोटल काइनेटिक एनर्जी पूछे, हाफ आई अल्फा स्क्वायर जो भी फॉर्मूला हो, ठीक है। इन चारों के रिलेशन से एक neet 2021 में क्वेश्चन आएगा, कंफर्म है। क्लियर है? तो यहाँ पे आपका मिलता है एक और क्वेश्चन, समझ रहे हो ना, सिर्फ और सिर्फ फोकस करना क्वेश्चन के ऊपर। अब यहाँ पे ग्राफ दे रखा है, ग्राफ जेईई मेंस वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। X T graph and V T graph देख लेना, मैक्सिमम एंड मिनिमम। डिफरेंशिएशन क्या होता है, इंटीग्रेशन क्या होता है, अच्छे से समझ लेना। अगर डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन नहीं आता तो नीट का एक क्वेश्चन आपसे नहीं सॉल्व होगा, खास करके मैकेनिक्स का क्वेश्चन आएगा, वहाँ पे इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन आपको करना होगा। अब इक्वेशन ऑफ मोशन है फॉर कांस्टेंट एक्सेलरेशन, ये कम चांसेस है, ये कम चांसेस से पूछे जाते हैं, बट अगर पूछेगा तो सॉल्व कर लेना। खास करके ऑप्शन नंबर बी में जो दे रखा है S equal to U T plus half A T square पे फोकस रखना, एंड ए में V equal to U plus A T. Clear है? ए को एक्सेलरेशन बोलते हैं, वी को इनी फाइनल, यू को initial speed, T is time, S equal to distance, A equal to acceleration हो गया। ये देख लेना। सी में है V square equal to U square plus two A S, S equal to U plus V divided by two into T. कब कैसे कब यूज़ करते हैं ये सारा कुछ याद रखना। खास करके रोटेशन वाला जो होता है ना, angular acceleration, angular velocity, torque और एंगुलर मोमेंटम, वहाँ पे ज़्यादा पूछे जाते हैं, ये भी याद रखना। इनसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, बट वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वहाँ से एक क्वेश्चन आना कंफर्म है। प्रोजेक्टाइल मोशन, अभी मैंने भाला फेंका था, ठीक है, उस पर मैंने नहीं फेंका था, Neeraj Chopra gold medalist, Indian gold medalist, तो वहाँ से क्वेश्चन हॉरिजॉन्टल रेंज मैंने दिया था, कम्युनिटी पे क्वेश्चन पोस्ट किया था, तो वो वहाँ से डिराइव कर सकते हैं, उनके दिमाग में होगा तो वो डिराइव कर चुके होंगे, ठीक है। हॉरिजॉन्टल रेंज पे मैक्सिमम रेंज थीटा 45 डिग्री दे देंगे, कुछ भी दे देंगे, रेंज दे देंगे और एंगल पूछ लेंगे या यू पूछ लेंगे, तो इन चीज़ों पे फोकस करके जाना, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल रेंज कैसे निकालते हैं, फॉर्मूला आना चाहिए। मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला देख लेना, इंपॉर्टेंट है।
हॉरिजॉन्टल रेंज भैया मार्क कर देता हूँ। Time of flight T equal to T U sine theta by G. Trajectory equation, equation path देख लेना। प्रोजेक्टाइल मोशन ये वाला ब्रैकेट में जो दे रखा है वो पढ़ लेना, ठीक है, बॉक्स वाला इंपॉर्टेंट है। Time of flight, angle of projection with incline plane for maximum range, maximum range कैसे निकालते हैं वो देख लो। रिलेटिव मोशन इंपॉर्टेंट है, रिलेटिव मोशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Crossing river, shortest time, shortest path देख लेना। इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है, ये वाला है, therefore time to cross the river, time to cross the river ये होता है, क्लियर है। And velocity V X is zero, therefore in this case the drift should be zero, जो ड्रिफ्ट होता है वो जीरो। रेन प्रॉब्लम पूछा जा सकता है, रेन प्रॉब्लम याद रखना, V R M equal to root under V R square plus V M square. Newton's law of motion में याद रखना इम्पल्स पहला क्वेश्चन, दूसरा है मोमेंटम, मोमेंटम पी, ठीक है। और फिर आपका एक प्रेशर पूछा जा सकता है, कैसे पूछेंगे, ऐसे बहुत सारे मॉलिक्यूल टकरा रहे हैं, इतने एंगल पे थीटा इक्वल टू दिया हुआ रहेगा, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी दिए हुए रहेंगे, फोर्स वहाँ से निकाल लेना और एरिया आपका गिवन रहेगा। Pressure equal to F by A, P equal to क्या होता है, F by A, pressure equal to F by A. Force निकालना, इम्पल्स को लेकर के सारा कुछ निकल जाएगा, इम्पल्स निकला तो फोर्स भी निकल जाएगा, टाइम वगैरह गिवन रहेगा, और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स से मल्टीप्लाई करना ना भूलना। अगर 23 मॉलिक्यूल्स देंगे तो 23 मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। पूछा जाएगा प्रेशर तो एरिया गिवन रहेगा, आपको पहले इम्पल्स निकालना होगा, इम्पल्स से फिर फोर्स निकालना होगा, टाइम भी गिवन होगा, फोर्स निकाल लोगे तो फिर प्रेशर भी निकल जाएगा, क्लियर है। ये जे ई मेंस 2018 में पूछा गया है। बाकी वो जो डायग्राम बनाया था एन सी ई आर टी का कॉपी पेस्ट 2016 नीट में पूछा गया था, नीट 2016 फेज 2, दिमाग में रखना, दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है, ठीक है, जेईई मेंस और नीट। अब यहाँ पे देख लो, यहाँ पे क्या क्या इंपॉर्टेंट है। From second law of motion ये देख लेना, सेकंड लॉ ऑफ मोशन देख लेना, वेगिंग मशीन, स्प्रिंग फोर्स देख लेना, F equal to minus K X, spring property, K L equal to K one into L one equal to K two into L two, important है, 2017 में पूछा गया। For parallel and for series combination, spring balance याद रखना। यहाँ पे आप लोगों को क्या याद रखना है, acceleration and tension T. Acceleration कैसे निकालते हैं और टेंशन टी कैसे निकालते हैं, बस इतना याद रखना हो जाएगा। वेज कांस्टेंट देख लेना, वेज कांस्टेंट में मैंने अपना एक नोट्स दे रखा है, पीआईपी के नोट्स पढ़ने इंपॉर्टेंट है। पीआईपी का नोट्स टेलीग्राम पे चले जाओ, Newton's law of motion search करो मिल जाएगा, ऑप्टिक्स सर्च करो मिल जाएगा, मैग्नेटिक्स सर्च करो, जो चाहिए आपको सर्च करना है सिर्फ वहाँ पे जा करके सारा कुछ मिल जाएगा, ठीक है, क्लियर है।
अब ये देख लेना, ये इंपॉर्टेंट है, रिसेंटली 2018 में क्वेश्चन पूछा गया, अगर बॉडी ऐसा मूव करता है, ये पूरा का पूरा वेट सिस्टम वी वेलोसिटी से ऐसे मूव करता है तो कितना एक्सेलरेशन होना चाहिए कि ये नीचे ना गिर पाए, ठीक है, ऐसे करके क्वेश्चन पूछा गया था। Newton's law of, law for a system देख लेना, सिर्फ देख लेना, क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। Newton's law for non inertial frame, ठीक है, सूडो फोर्स, सूडो फोर्स थोड़ा सा पढ़ लेना, F pseudo equal to minus M A frame, clear है। ये सारा कुछ मैंने क्लास 11 का जब एक बार मैं बताया, पूरा का पूरा क्लास 11 का इंपॉर्टेंट टॉपिक एक बार मैं बता दिया, उसमें सारा कुछ अच्छे से बताया। फ्रिक्शन में kinetic friction F K equal to mu K into N, F maximum equal to mu S into N, ये वाला याद रखना और कुछ भी नहीं है इसमें। अब देखते हैं work power energy, work done by constant force W equal to F dot S. देखो W equal to F S cos theta याद रखना, ठीक है। अगर ये एक इंसान है और वो काम करता है और क्या करता है अपने ऊपर एक, अ, समझ लो मास टेन के जी का सामान लेकर के डी डिस्टेंस से वाई डिस्टेंस तक मूव करता है, तो वर्क कितना इसने परफॉर्म किया, तो वहाँ पे हो जाता है जीरो, because cos theta का जो एंगल आ जाता है वो यहाँ पे रोल प्ले करता है, ठीक है। तो F dot cos theta, F dot D S cos theta लगाना ना भूलना, याद रखना। फिर आता है relation between momentum and kinetic energy, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर न्यूमेरिकल पूछा जा सकता है कि equal to P square by two M and P equal to root under two M K. Potential energy, potential energy ऐसे, फिर कंजर्वेशन ऑफ फोर्सेज, फिर work energy theorem, modified work energy theorem, ये इंपॉर्टेंट है। अब देखो अब क्वेश्चन कैसे पूछते हैं, अब वो आपसे क्वेश्चन पूछेंगे एरिया रिलेटेड, ठीक है। अब ग्राफ दे देंगे, ग्राफ देंगे, बोलेंगे इस डिस्टेंस से लेकर के इस डिस्टेंस तक उसने वर्क परफॉर्म किया, ऐसा कुछ रहेगा फोर्स और इधर रहेगा डिस्प्लेसमेंट। तब वहाँ पे कुछ नहीं करना है, नॉर्मल आप लोग इसका एरिया निकाल लेना और जो एरिया आएगा वही वर्क डन होगा, ठीक है। पहला हो गया ये। दूसरा क्या करना, दूसरा या तो आपसे डिफ्रेंसिएशन पूछेंगे या तो इंटीग्रेशन पूछेंगे। जब डिफ्रेंसिएशन पूछेंगे तो डिफ्रेंशिएट कर देना, ठीक है। खास करके कंजर्वेटिव फोर्सेस में डिफ्रेंसिएशन रहेगा और डबल डिफ्रेंसिएशन रहेगा। अगर वो लोग एक्स स्क्वायर देते हैं तो इसका डिफ्रेंसिएशन होता है टू एक्स और डबल डिफ्रेंसिएशन होता है टू, क्लियर है। तो डबल डिफ्रेंसिएशन याद रखना, कंजर्वेटिव फोर्सेज में वर्क डन डिफ्रेंशिएट करके निकलेगा, क्योंकि फोर्स निकालोगे तो डिफ्रेंसिएशन करना होगा और वर्क इक्वल टू क्या होता है एफ डॉट डी एस, ठीक है। एफ डॉट डी एस हम लोगों ने पढ़ा अभी। थर्ड नंबर यहाँ पे दे रखा है जो कि पोटेंशियल एनर्जी है, वो क्या है, वो इंटीग्रल पार्ट है। बोल देगा इतना मीटर से इतना मीटर डिस्टेंस पे काम हो रहा है या इतना से इतना काम हो रहा है, तब क्या होगा, तब वहाँ पे जो इनिशियल रहेगा उसे लोअर लिमिट, फाइनल को अपर लिमिट रखना और इंटीग्रेट करना। तो ये तीन तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्लियर है। पहला ग्राफ, दूसरा इंटीग्रेशन डिफ्रेंसिएशन, तीसरा इंटीग्रेशन, ठीक है, ऐसे करके फिर लास्ट में modified form of work energy theorem देख लेना, हो गया, और कुछ भी नहीं पूछेंगे इस पर।
पावर पढ़ लेना, पावर से क्वेश्चन नहीं आएंगे। सर्कुलर मोशन बहुत इंपॉर्टेंट है, सर्कुलर एवरेज एंगुलर वेलोसिटी याद रखना, instantaneous angular velocity omega equal to d theta by d t, average angular acceleration alpha, starting में मैंने बताया आपको टाउ अल्फा, ठीक है, और ओमेगा और थीटा भी रखना, ठीक है, और torque alpha omega and I, इनमें आप लोगों को रिलेशन आना चाहिए। थीटा अगर नहीं भी याद रखते हो चलेगा, बट इन चारों में आपको रिलेशन आना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? तो यहाँ पे अल्फा क्या चाहिए होता है, angular acceleration, instantaneous angular acceleration, relation between speed and angular velocity, v equal to omega r बहुत इंपॉर्टेंट है। रोटेशन में जब आएगा तो v equal to omega r की कहानी बदल जाएगी, वो मैं आपको बताऊंगा। टेंजेंशियल एक्सेलरेशन याद रखना, सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन याद रखना। अब centripetal acceleration equal to v square by r और ओमेगा स्क्वायर are, तो सेंट्रिपिटल फोर्स क्या चाहिए हो जाएगा एम ए सी, ठीक है, और ए सी की वैल्यू हो जाएगी एम ओमेगा स्क्वायर are, और ये पूछा गया है, ठीक है, क्या हो जाएगा, सेंट्रिपिटल फोर्स हो जाएगा m omega square into r. Clear है, और ये पूछा गया है। अब टोटल एक्सेलरेशन देख लेना, टोटल एक्सेलरेशन कैसे निकालते हैं, ठीक है, तो ये भी थोड़ा सा अच्छे से देख लेना। Tangential plus centripetal net acceleration, A T equal to alpha R और A R equal to omega into V. अब यहाँ पे angular acceleration alpha equal to d omega by d t, d omega by d t. Radius of curvature R equal to v square by A perpendicular equal to m v square by A perpendicular, और ये देख लेना, ये पूछेगा नहीं, बस सिर्फ याद रखना, ये बेसिक बेसिक फार्मूलाज याद रखना। अब अगर कॉन्केव में मूवमेंट होती है तो यहाँ पे प्लस आएगा, नेट जो लगेगा N equal to M g cos theta plus m v square by r, और अगर कन्वेक्स में मूवमेंट होती है तो माइनस हो जाएगा, बस इतना ही डिफरेंस है। कनकेव रहता है तो प्लस कर देते हैं हम लोग फाइनल में, और जब कन्वेक्स रहता है तो माइनस करते हैं। कनकेव में प्लस, कन्वेक्स में minus, N equal to m g cos theta minus m v square. Skidding of vehicle on a level road, skidding of an object on a rotating platform. Rotation में हमेशा बताया मैंने एंगुलर आएगा, angular acceleration, angular velocity, clear है, एंगुलर मोमेंटम आएगा, यही सब आएगा। और लीनियर में नॉर्मल सा linear velocity, linear acceleration, linear force, linear momentum. तो यहाँ पे सरफेस we less और equal to root under mu g r, omega maximum जब निकालने बोलेगा तो equal to root under mu g by r. Bending of cyclist tan theta equal to v square by r g, important, important formula है। Banking of road without friction tan theta equal to v square by r g, ये भी इंपॉर्टेंट है। ऐसे आपको अगर देता है, ये बॉल है और ये बॉल रोटेट कर रहा है या एस एच एम परफॉर्म कर रहा है, ठीक है, और एंगल दे देगा। अब बोलेगा कितना टाइम में ये स्टॉप हो जाएगा, इसका जो एस एच एम है वो स्टॉप हो जाएगा, या एंगल पूछ लेगा कितना एंगल होगा जो कि ये मैक्सिमम सर्कुलर पाथ कवर कर ले।
या किस वेलोसिटी से ये मूव करे कि पूरा का पूरा ये सर्कुलर पाथ फॉलो करे। तो ऐसे करके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है, याद रखना वहाँ पे ये सब फॉर्मूलाज आएंगे। और ये जो देख रहे हो ना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है neet 2021 के लिए, ठीक है। तो ये याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ें जो मैंने अभी बताया, सर्कुलर कब रोटेट करें, क्या मैक्सिमम स्पीड होना चाहिए, वो ये देख लेना। 2016 फेज़ 1 में ये पूछा गया है, maximum also minimum safe speed on a banked frictional road, ये था। और आपका ये था एनसीईआरटी में गिवन है, एनसीईआरटी में देख लेना, banking of road with a friction, option number A B C D कर दिया था, सिर्फ जा करके आपको टिक लगाना था, कहानियाँ लिखी हुई थी, ठीक है। और ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, 20 पॉइंट नंबर जो 20 देख रहे हो neet 2016 में पूछा गया है। Centrifugal force F equal to M omega square R acts outwards when the part itself is taken as a frame. देखो ये मैंने डिराइव भी किया कैसे निकालते हैं। Effect of earth's rotation on apparent weight, N equal to M G minus M R omega square cos square theta where theta latitude at a place. Clear है। तो तीन चार चीज़ें पॉइंट नंबर 20, 21 और 23 इंपॉर्टेंट आ रही है। कॉनिकल पेंडुलम देख लेना, टाइम पीरियड, रिलेशन अमोंग, हाँ ये रिलेशन अमोंग एंगुलर वेरिएबल्स ये याद रखना। Centre of mass, centre of mass से एक क्वेश्चन आएगा neet 2021 में, तो सेंटर ऑफ मास में बेसिक फार्मूला देख लेना। फिर centre of mass of some common system, common M one R one equal to M two R two, ये नॉर्मल सा कंडीशन है। The centre of mass lies closer to the heavier mass, ठीक है। रेक्टेंगल का पढ़ लेना और बाकी सारी चीज़ों का पढ़ लेना, सिर्फ पढ़ लेना, कोई ज़रूरी नहीं है कि पूरा रट के ही जाना है। Velocity at centre of mass देख लेना कैसे निकालते हैं, acceleration at centre of mass देख लेना, एफ एक्सटर्नल मतलब फोर्स कैसे निकालते हैं सेंटर ऑफ मास को लेकर के, तो वो देख लेना। एक एच सी वर्मा में क्वेश्चन दे रखा है, एच सी वर्मा में दे रखा है, जैसे किसी भी से बॉडी का सेंटर ऑफ मास निकालना है तो उस बॉडी में ही उसका सेंटर ऑफ मास लाई करेगा, या उसका कहीं पे भी पॉइंट हो सकता है। बट अब क्या करते हैं, दो पेन लेते हैं, ठीक है, दो पेन को ऐसे हम लोग कनेक्ट करते हैं उसके कैप से, और पूछा जाता है कि सेंटर ऑफ मास कहाँ होगा। तो इसका कैसे निकालेंगे, तो हर एक पॉइंट से ना एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है, ऐसे ऐसे लाइन ड्रॉ करना है और इधर से भी एक लाइन ड्रॉ करेंगे और फिर देखेंगे जो इंटरसेक्शन पॉइंट होगा, जहाँ पे मैक्सिमम आपको इंटरसेक्शन पॉइंट मिलेगा वही इसका सेंटर ऑफ मास हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया, ऐसे करके एच सी वर्मा में दिया हुआ ये पढ़ लेना। अब आता है इम्पल्स का कॉन्सेप्ट, तो इम्पल्स का कॉन्सेप्ट पढ़ लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन में भी इम्पल्स का कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है। Coefficient of restitution neet 2021, coefficient of restitution neet 2021 important है।
ये सारे देख लेना कैसे क्या होता है, किसमें कैसा परफॉर्म करना होता है, वो सारा कुछ पढ़ लेना। Perfectly in inelastic collision, perfectly elastic collision, elastic collision, impulse of reformation, सारा कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी किसमें कंजर्व्ड होता है, किसमें कंजर्व्ड नहीं होता है, सारा कुछ देख लेना। वेरिएबल मास सिस्टम देख लेना। फिर थ्रस्ट फोर्स पहले पूछा जाता था 2004, 5, 3, 6 में पूछा जाता था रॉकेट इम्पल्सन से लेकर के। रिजिड बॉडी डायनेमिक्स इसमें आएगा आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया, बहुत इंपॉर्टेंट है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है। If the above body is rigid V A cos theta one equal to V B cos theta two. अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ गया I equal to M R one square plus M two R two square plus dash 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 plus M N R N square, ठीक है। अब equal to I one plus I two plus I three plus dot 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 plus I N कर सकते हो। Moment of inertia of a single particle I equal to M R square for many particles, system निकाल लेना फॉर अ कंटिन्यूअस ऑब्जेक्ट, तो ये सब देख लेना। बट जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो आगे है, वो मैं बताता हूँ क्या पूछेगा। काइनेटिक एनर्जी पूछेगा आपसे, ठीक है। ये पढ़ लेना, two important theorems of moment of inertia, perpendicular axis theorem I Z equal to I X plus I Y, parallel axis theorem I A B equal to I centre of mass plus M D square. ये देख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अभी रिसेंटली पूछा गया है। List of some useful formula ये याद रखना, क्या क्या याद रखना, सॉलिड स्फीयर मस्ट है आपको याद रखना, रिंग याद रखना, डिस्क याद रखना, ये तीन आपको आना चाहिए, बाकी आप सारा कुछ देख लेना, ठीक है। बाकी ये सब भी देख लेना, स्क्वायर प्लेट और आपका रेक्टेंगुलर प्लेट का कैसे क्या होता है। अब आता है टॉर्क, ये इंपॉर्टेंट है, यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ का। और एक एनर्जी, ये जो दिया हुआ है ना relation between torque and alpha, torque and alpha याद रखना, torque equal to I into alpha, because ये काइनेटिक एनर्जी में आपका काम आएगा। रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी बहुत इंपॉर्टेंट है, half I omega square, F C equal to M A C equal to M V square by R, M A C equal to M इसको omega square R C M, ठीक है। सेंटर ऑफ मास पे ये सारा कुछ निकाला जा रहा है। F equal to M alpha R C M, F, F equal to M alpha R C M, ठीक है। ये फॉर्मूला भी इंपॉर्टेंट है, तो ये दो तीन फॉर्मूलाज याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। रोटेशनल इक्विलिब्रियम देख लेना, एंगुलर मोमेंटम क्या होता है वो इंपॉर्टेंट है, लीनियर मोमेंटम से ज़्यादा एंगुलर मोमेंटम इंपॉर्टेंट है। L equal to I omega, torque equal to D L by D T. अब यहाँ पे आता है impulse, impulse of torque T integral of tau D T equal to delta J. Delta J जो होता है वो होता है impulse, change in sorry change in angular momentum, delta J होता है चेंज इन एंगुलर मोमेंटम, ठीक है। और यहाँ पे फिर V P equal to root under, ये पढ़ लेना, ये सिर्फ पढ़ लेना। अब ये जो है ये neet 2021, neet 2021 क्या है, torque equal to I C M alpha, F external equal to M A C, centripetal sorry centre at centre of mass, फिर total kinetic energy half M V square plus half I omega square at the center of mass, angular momentum L equal to I C omega plus R into M V, ठीक है, at centre of mass. C M जो है वो सब सेंटर ऑफ मास है। अब आता है सिंपल हार्मोनिक मोशन, यहाँ पे याद रखना एक हो गया, दो हो गया, तीन, एक दो तीन, ये तीन इंपॉर्टेंट है। और इधर हम लोगों ने देखा एंगुलर मोमेंटम इंपॉर्टेंट है, फिर हम लोगों ने देखा यहाँ पे टॉर्क इंपॉर्टेंट है, फिर यहाँ पे रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी और ये वाला फोर्स का रिलेशन। तो इतना सारा कुछ याद रखना। अब नेक्स्ट देखते हैं हम लोग simple harmonic motion. Simple harmonic motion में सबसे पहले आप लोग फेज डिफरेंस पाथ डिफरेंस याद रखना, phase difference path difference, wave velocity याद रखना और नॉर्मल वेलोसिटी याद रखना, और एक के करके आएगा जो कि वेव नंबर बोलते हैं, ये सब याद रखना, तीन चार चीज़ें। बाकी देखते हैं इसमें क्या क्या लिखा हुआ है। F equal to minus K X, angular frequency omega equal to two pi by T equal to two pi F. Time period बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइम पीरियड रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। स्पीड जेईई मेंस 2015 में पूछा गया और neet 2015 में भी पूछा गया है। नीट नहीं हुआ करता था, ए आई पी एम टी हुआ करता था उस टाइम, तो स्पीड पूछा गया V equal to omega root under A square minus X square. एक का दे देंगे, दूसरा का दे देंगे, और दूसरा में एक चीज़ मिसिंग रहेगा, वो एम्पलीट्यूड हो सकता है या एक्स हो सकता है या कुछ भी दे, दे सकते हैं, ठीक है। और वो आपसे पूछ लेंगे कि बताओ क्या होगा दूसरे वाले में, रिलेशन करके पूछते हैं। 2015 ए आई पी एम टी का क्वेश्चन पेपर उठाना, देख करके सॉल्व कर लेना। Acceleration A equal to minus omega square, double differentiation है। Kinetic energy half M V square equal to half M omega square A square minus X square. देखो छोटा ए एक्सेलरेशन बड़ा ए जो है वो है amplitude. Potential energy equal to half K X square, important है ये सब। Total mechanical energy equal to half K A square which is constant. In spring mass system का टाइम पीरियड निकालना देख लेना, सीरीज और पैरेलल में कैसे टाइम पीरियड निकालते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है series combination and parallel combination. फिर simple, simple pendulum, simple pendulum T equal to two pi root under L by G equal to two pi root under L by G effective, G effective है ये, ठीक है। In accelerating reference frame G effective is net acceleration due to pseudo force and gravitational force. Compound pendulum and physical pendulum T equal to two pi root under I by M G L, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। अब क्या करते हैं ना वो लोग, I equal to क्या होता है, एम आर स्क्वायर होता है, ठीक है। M R square normal cylinder के लिए कुछ और होता है, सॉलिड स्फीयर के लिए कुछ और होता है। तो सॉलिड स्फीयर और सिलेंडर में दे देंगे टाइम पीरियड, बता दो दोनों का क्या होगा रेशियो के फॉर्म में, ठीक है। तो two is to one, three is to one, जब आपको आई आएगा ना तभी जा करके आप लोग निकाल पाओगे। यहाँ पे आई क्या चाहिए, I C M plus M L square, I equal to I C M plus M L square, moment of inertia plus M L square, L is distance between point of suspension and centre of mass. तो ये चीज़ें याद रखना, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Time period T equal to two pi root under I by C, where C is torsional constant. Superposition of S H M along the same direction, X one equal to A sine omega T and X two equal to A two sine omega T. ये पढ़ लेना, आपसे पूछा जाएगा। एम्पलीट्यूड का रिजल्टेंट पूछा जाता है और tan phi equal to A two sine theta divided by A one plus A two cos theta. Optics में देखेंगे, वेव ऑप्टिक्स में बहुत अच्छे से एम्पलीट्यूड और इंटेंसिटी का जो पूछा जाता है आई मैक्सिमम और आई मिनिमम का रेशियो बता दो, और आई मैक्सिमम आई मिनिमम और एम्पलीट्यूड और विड्थ में क्या रिलेशन है ये बता दो। डैम्ड ऑसिलेशन देख लेना, पढ़ लेना, सिर्फ नॉर्मल सा है, जितना इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता दूंगा। neet 2021 जहाँ बोलूँगा वो लिख लेना। अब यहाँ पे सारा कुछ ये सब पढ़ लेना। For small B angular velo frequency amplitude energy कैसे क्या निकलता है, quality factor, quality factor important है neet 2021 के लिए, ठीक है। क्वालिटी फैक्टर याद रखना। फोर्स्ड ऑसिलेशन एंड रेजोनेंस सारा कुछ पढ़ लेना। अब स्ट्रिंग वेव्स देख लो, स्ट्रिंग वेव्स में differentiation general equation of wave motion double differentiate करके निकालते हैं। वेव नंबर जो कि मैंने स्टार्टिंग में बताया, W by sorry omega by V K equal to two pi by lambda equal to omega by V. Phase of wave याद रखना, path difference and phase difference important है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Speed of transverse wave along a string wire v equal to root under T by mu, power transmitted along the string by a sine wave average power equal to 2 pi square f square a square mu v. Intensity याद रखना, ठीक है। ये सब पढ़ लेना, सिर्फ याद इसमें जो रखना वो आपको इतना ही याद रखना, ठीक है। फिर reflection and refraction of waves, reflection and refraction of waves देख लेना इक्वेशन। यहाँ से आपको क्या करते हैं, ये इक्वेशन देते हैं और इस इक्वेशन में के टू या के वन वो लोग पूछ लेते हैं, ठीक है। इस इक्वेशन से के टू के वन पूछ लेते हैं। अब के टू के वन क्या है, वेव नंबर, और कब निकलेगा, जब आपके पास ओमेगा की वैल्यू रहेगी तब निकलेगा और वी की वैल्यू रहेगी। वी अगर नहीं भी रहता तो आप लोग इसे डिफ्रेंशिएट करके निकाल लोगे, क्योंकि v equal to D Y D Y by D T होता है, ठीक है। और आपके पास ओमेगा की वैल्यू होना मस्ट है, तभी के equal to omega by V करोगे और क्वेश्चन को सॉल्व करोगे, ठीक है। अब यहाँ पे if incident from rare to denser medium V two is less than V one. अब ये वाई टी और why are देख लो, यहाँ पे लिख रहा है if incident from denser to rarer medium V two is greater than V one. Amplitude of reflected and transmitted wave याद रखना, स्टैंडिंग स्टेशनरी वेव neet 2021, ठीक है, याद रखना। ये सारी चीज़ें पढ़ लेना। एंटी नोड, नोड किसे कहते हैं, और एम्पलीट्यूड जीरो होता है नोड पे और टू ए होता है एम्पलीट्यूड कहाँ पे, एंटी नोड्स पे, ठीक है। ये सारा कुछ पढ़ लेना। Again open organ pipe and closed organ pipe neet 2021, open organ pipe and closed organ pipe neet 2021। String free at one end और string fixed at both the end, ठीक है, fixed at both the ends. तो यहाँ पे क्या क्या याद रखना, फ्रीक्वेंसी याद रखना और वेवलेंथ याद रखना, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ याद रखना, और याद रख सकते हो तो वी की वैल्यू भी याद रख लेना, ठीक है। तो ये आपसे पूछा जाएगा। हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स ये इंपॉर्टेंट है, वेलोसिटी रिलेटेड मैंने आपको बता रखा है, most probable root, root mean square, ये सारा कुछ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। V R M S equal to root under three K T by M, V R M S is directly proportional to root T और V R M S equal to root under K T by M into one point seven three. Most probable speed याद रखना। अब यहाँ पे देख लो V R M S is greater than mean velocity और उसके बाद आता है आपका मोस्ट प्रोबेबल, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा किसकी वेलोसिटी होती है, R M S, root mean square, फिर होता है मीन, फिर होता है मोस्ट प्रोबेबल। क्लियर है। डिग्री ऑफ फ्रीडम याद रखना, डिग्री ऑफ फ्रीडम 2018 neet में पूछा गया है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन। अब याद रखना यू डब्ल्यू क्यू ये कहाँ पे जीरो होता है, देख लेना कहाँ कहाँ पे जीरो होता है यू डब्ल्यू क्यू, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखो internal energy in isothermal zero हो गया, work done in isochoric zero हो गया, ठीक है। और फिर आपका क्यू किधर जीरो होता है वो देख लेना, क्लियर है। ऐसे करके क्वेश्चन पूछे गए थे जेईई मेंस 2018 में, तो ये neet 2021 में पूछा जा सकता है। Maxwell's law of equipartition of energy देख लेना, U equal to F by two N R T, F क्या है, degree of freedom, degree of freedom. Work done, सबके प्रोसेस के वर्क डन कैसे निकालते हैं वो याद रखना। सीपी और सीवी का रिलेशन याद रखना, Mayer's equation CP minus CV equal to R, और गामा क्या होता है सीपी बाई सीवी और equal to one plus two by F. For monoatomic C P by C V one point six seven, for diatomic C P by C V equal to one point four, for triatomic है C P by C V equal to one point three three, ये इंपॉर्टेंट है भैया, ठीक है। Work done for adiabatic process सबके याद रखना, बट एडियाबेटिक प्रोसेस थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है, तो एक क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, ये पेज से एक क्वेश्चन बन सकता है, याद रखना। नेक्स्ट थर्मोडायनेमिक्स का क्या इंपॉर्टेंट है, रेफ्रिजरेटर एंड हीट इंजन या कार्नोट साइकिल, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन वहाँ से बनेगा, रेफ्रिजरेटर, कार्नोट साइकिल या हीट इंजन, दो क्वेश्चन बन गए आपके पास। और तीसरा क्वेश्चन होगा graph related question, graph related question वो लोग पूछेंगे, बस इसके अलावा कुछ भी नहीं आएगा। कंफर्म रखो, 200% कंफर्म रखो। In cyclic process delta Q equal to delta W, mix, mixture of non reacting gases पढ़ लेना, हीट इंजन्स वगैरह देख लेना। हीट इंजन्स यहाँ पे फॉर्मूला लिखा हुआ है W by Q H equal to Q H minus Q L divided by Q H equal to one minus Q L by Q H, ठीक है। सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स पढ़ लो क्या होता है क्या नहीं होता है। फिर entropy R delta S equal to delta Q by T equal to S F minus, मतलब फाइनल है, एफ मतलब फाइनल, आई मतलब initial, final minus initial equal to integral part of initial से final, upper limit and lower limit delta Q divided by T. Q क्या चाहिए होता है यहाँ पे, क्यू होता है, यहाँ पे देख लो, यहाँ पे लिखा हुआ है क्यू क्या होता है, ठीक है। ये देखो change in energy U, heat होता है क्यू, वर्क डन होता है डब्ल्यू, ठीक है। अब फिर एफिशिएंसी 2017 neet में पूछा गया है, neet 2017, ठीक है। ये डायरेक्टली पूछ दिया था, क्या किया था, ऐसे डायग्राम दे दिया था और मैच ऑफ द फॉलोइंग कराने बोला था। तो पहला जो है वो है आइसोथर्मल, फिर है एडियाबेटिक एक्सपेंशन, फिर थर्ड नंबर पे जो है आइसोथर्मल कंप्रेशन, फोर्थ नंबर में एडियाबेटिक कंप्रेशन। तो कंप्रेशन एंड एक्सपेंशन याद रखना, ठीक है, किसे क्या बोलते हैं वो दिमाग में रखना। Thermal efficiency of Carnot cycle eta equal to one minus T two by T one, eta equal to one minus T two by T one.
इंपॉर्टेंट फार्मूला है। फिर रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेटर भी इंपॉर्टेंट है, बता चुका हूँ मैं। Coefficient of performance beta equal to Q two by W equal to one by T one minus T, T one by T two minus one equal to one by T one by T two minus one, ठीक है। अब कैलोरीमीटर एंड थर्मल एक्सपेंशन में देख लेना, ये सारे कुछ पढ़ लेना जो इंपॉर्टेंट है। अल्फा की value, alpha equal to delta L by L naught into delta T और L equal to L naught one plus alpha delta T, 2016 NEET में पूछा गया। एरिया सुपरफिशियल देख लेना, वॉल्यूम क्यूबिकल देख लेना, ये रेशियो पूछा जाता है, पूछा जाता था, अब नहीं पूछा जा रहा है, पहले पूछा जाता था। Thermal stress of material F by A equal to Young modulus delta L by L, energy stored per unit volume, variation of time period important है, ये वेरिएशन ऑफ टाइम पीरियड ये मैंने कम्युनिटी पे भी पोस्ट किया था क्वेश्चन। अगर टाइम गेन करता है तो T dash is less than T, clock जो होगी वो फास्ट होगी। अगर टाइम लॉस करता है T dash is greater than T, clock जो होगी वो स्लो होगी, ठीक है। फिर कैलोरीमीटर में आता है specific heat is equal to Q by M delta T, T is equal to Q by M delta T, molar specific heat C equal to delta Q by N into delta T, water equivalent M W S W. Heat transfer पहला क्वेश्चन ये, ठीक है। तीन क्वेश्चन पूछे जाएँगे, बताता हूँ मैं। पहला क्वेश्चन ये, सीरीज और पैरेलल याद रखना, इससे एक सीरीज पैरेलल 2017 में पूछा गया था, वो देख लेना, सीरीज पैरेलल करके पूछते हैं। के की वैल्यू पूछ लेंगे या ए की वैल्यू पूछ लेंगे, दे देगा सीरीज है पैरेलल है, या उसे कट लगा देते हैं, बीच से काट देते हैं, तो जो एरिया होगी वो भी तो हाफ हो जाएगी ना, तो एरिया चेंज होगी तो क्यू भी चेंज होगा, क्योंकि Q is directly proportional to area, ठीक है। थर्मल रेसिस्टेंस भी चेंज होगा, R equal to L by K A, और यहाँ पे एल भी चेंज हो रहा है और ए भी चेंज हो रहा है, लेंथ और एरिया सारा कुछ चेंज हो रहा है, तो वहाँ से आपका जो आर है वो भी चेंज होगा। आर चेंज होगा मतलब के भी अगर आप लोग निकालोगे तो के इक्वल टू क्या होता है, एल बाई आर ए, तो के भी चेंज होगा, ठीक है। कांस्टेंट भी ले सकते हो, क्लियर है। तो यहाँ पे देख लो सीरीज एंड पैरेलल का कॉम्बिनेशन ऐसे करके 2017 में पूछा गया था, वो भी कॉपी पेस्ट है, तो ऐसे करके देख लेना। पहला क्वेश्चन वो है। दूसरा क्वेश्चन है आपका, मेरे नोट से पढ़ना, मेरे नोट्स में बहुत अच्छे से दिया हुआ है। दूसरा क्वेश्चन है Wien's displacement law, Wien's displacement law दूसरा क्वेश्चन, स्टेफन बोल्ट्जमैन लॉ तीसरा question, U equal to sigma T का पावर फोर, और ये खास करके सोलर सन से रिलेट करके पूछा जा सकता है, ठीक है। और उसे किससे करेंगे, वेवलेंथ से रिलेट करेंगे। neet 2018 का पेपर सॉल्व कर लेना, neet 2018 का पेपर सॉल्व कर लेना, वहाँ पे पूछा गया है सिग्मा टी का पावर फोर।
ठीक है, और यहाँ पे lambda M T equal to P, ठीक है। अब Newton's law of cooling fourth number में आता है न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग। बस इतना ही चार क्वेश्चंस वो लोग पूछ सकते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं है इसमें। इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में normal F equal to K Q one Q two by R square, E equal to F by Q naught और F equal to Q E, normal basic formula. V P equal to W by Q, ये 2002 जेईई मेंस में पूछा गया था, सारा कुछ दिया हुआ था और नॉर्मल पोटेंशियल पूछा था, तो potential equal to work done divided by charge. Potential difference V A minus V B, ये भी पूछा जाता है। पोटेंशियल डिफरेंस याद रखना, आपको मिलेगा यहाँ पे। पोटेंशियल डिफरेंस सेवरल टाइप्स में कैसे कैसे यूज करते हैं। पॉइंट चार्ज के लिए V equal to K Q by R, infinitely long charge के लिए V B minus V A equal to minus two K lambda ln R B divided by R A. Infinite conducting thin sheet important है, यूनिफॉर्मली चार्ज रिंग इंपॉर्टेंट है, infinitely large charge conducting sheet देख लेना, uniformly charged hollow conducting non conducting solid conducting sphere के लिए याद रखना, ठीक है, ए और बी पॉइंट ये याद रखना। फिर uniformly charge solid non conducting sphere बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, ये सब आप स्किप नहीं कर सकते हो, ठीक है, ये सब दिमाग में रहना चाहिए, डायग्रामेटिकली व्यू भी इसका याद रहना चाहिए। ऐसे स्फीयर रहेगा और ऐसे देंगे, एक सरफेस पे पूछा जाएगा, एक इंटरनल पूछा जाएगा और एक एक्सटर्नल पूछा जाएगा। पोटेंशियल डिफरेंस बता दो इसमें क्या होगा। पहला तो एक सरफेस पे क्या होगा, एक कंडक्टिंग स्फीयर है उसके सरफेस पे पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, एक कंडक्टिंग स्फीयर है उसके अंदर inside the conducting sphere potential difference क्या होगा या पोटेंशियल क्या होगा, और एक कंडक्टिंग स्फीयर है जिसके बाहर में पोटेंशियल क्या होगा, ठीक है, या पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा। क्लियर है। ऐसे करके क्वेश्चन पूछा जाता है। Work done by external agent in taking a charge Q from A to B, एक चार्ज को यहाँ से लेकर के यहाँ तक मूव कराते हैं तो इसका वर्क डन क्या होगा, ठीक है, तो क्या होगा, Q W equal to Q into V B minus V A, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस दोनों पोटेंशियल का करके निकाल लेना। The electrostatic potential energy of a point charge U equal to Q V, ठीक है, U equal to Q V, U equal to potential energy of the system normal सा है, एनर्जी डेंसिटी याद रखना, self energy of uniformly charged sphere U equal to K Q square by two R, self energy of a uniformly charge solid non conducting sphere U equal to three K Q square by five R, electric field intensity due to dipole, dipole important है भैया, ये डाइपोल आने वाला है एग्जाम में, तो तीनों डाइपोल का फॉर्मूला देख लेना। Potential energy of an electric dipole U equal to minus P, torque देख लेना, टॉर्क भी इंपॉर्टेंट है, जेईई मेंस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है टॉर्क, बट नीट में पूछा जा सकता है। जेईई मेंस 2018 और 2017, 2016 कंटिन्यूअस पूछा गया है, ठीक है, तो पूछा जा सकता है neet 2021 में टॉर्क से रिलेटेड। उस लेवल पे नहीं पूछेगा, नॉर्मल से torque equal to P cross E या टॉर्क मैग्नेटिक फील्ड में भी टॉर्क आएगा, वहाँ से भी रिलेट करके पूछा जा सकता है।
Electric dipole in non uniform electric field देख लेना। Electric potential due to dipole, general point, electric flux, electric flux again conducting sphere के अंदर में जो होगा तभी इलेक्ट्रिक फ्लक्स लिया जाएगा। अगर चार्जेस अंदर में रहता है, अगर बाहर में रहता है तो फ्लक्स क्या होगा, जीरो हो जाएगी। तो ऐसे करके फ्लक्स का सारा कुछ देख लेना। Flux using Gauss's law, Gauss's law की Q inside by epsilon naught. Electric field intensity near the conducting sphere equal to sigma by epsilon naught n cap. अब ये देख लेना potential difference between point A and B NEET 2021, 2015 A I P M T में पूछा गया है। ये जो रिलेशन है ना, E equal to minus I D V by D X plus J cap, I cap J cap और के कैप से रिलेशन कैसे क्या निकाला जाता है। ग्रेडियंट पोटेंशियल जो निकलता है वो नेगेटिव रहता है, ये भी दिमाग में रखना, ठीक है। एक बार 2015 ए आई पी एम टी का क्वेश्चन पेपर उठा करके सॉल्व कर लो, चीज़ें समझ में आ जाएगी कैसे क्या होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देख रहे हो आप लोग फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं और वही रहेगा, 25 क्वेश्चन तो रहेगा ही रहेगा। इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है देख लो, electric current in a conductor क्या होता है, करंट डेंसिटी क्या होता है, I equal to N E A V D और ड्रिफ्ट वेलोसिटी है यहाँ जो वी डी लिखा हुआ है। इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस देख लेना, V equal to I R, Ohm's law वगैरह, सीरीज एंड पैरेलल आएगा तो वो देख लेना। R dependence of resistance on temperature, R equal to R naught one plus alpha theta. Electric current in resistance I equal to V two minus V one by R, ये देख लेना। Electric power P equal to V I, energy equal to integral P dot D T, ये देख लेना ये सारा कुछ, ठीक है। फिर किरचॉफ्स लॉ क्या होता है, किरचॉफ्स लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, किरचॉफ्स लॉ, जंक्शन लॉ और loop law, series and parallel combination देख लेना, ये बचपन में भी पढ़े होंगे सारा कुछ, बचपन में मतलब क्लास 8 और 10 में भी पढ़े होंगे, तो ये आना चाहिए। अब ये तीन क्वेश्चन मैं बताता हूँ, तीन क्वेश्चन क्या क्या है। सबसे पहला कलर, कलर निकालने का क्वेश्चन आता है यहाँ पे रेसिस्टेंस में, तो वो कलर का पहला देख लेना। फिर दूसरा क्वेश्चन आता है पोटेंशियोमीटर, ठीक है, potentiometer, Wheatstone bridge, meter bridge, ये सारा कुछ करके पोटेंशियोमीटर से 99% चांसेस है क्वेश्चन आएंगे। थर्ड क्वेश्चन क्या पूछेंगे, थर्ड क्वेश्चन पूछेंगे वो लोग आपसे एम मीटर या गैल्वेनोमीटर, ठीक है, एम मीटर या गैल्वेनोमीटर से रिलेटेड क्वेश्चन, तो ये होता है तीसरा क्वेश्चन। ये तीन क्वेश्चन आप लोग याद रखना, ठीक है। ग्रुपिंग ऑफ सेल्स देख लेना, ग्रुपिंग ऑफ सेल्स कैसे क्या निकलता है, cells in parallel and cells in series. Ammeter का कॉन्सेप्ट दिया हुआ है यहाँ पे। I G dot R G equal to I minus I G into S. S जो है वो है शंट रेसिस्टेंस, क्या है shunt resistance, S equal to I G into R G divided by I minus I G. S equal to I G into R G by I when I is greater than I G, ठीक है, very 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 large compare to I G. यहाँ पे देख लेना, ये सारा कुछ आप लोगों का पढ़ना काम है, जो इम्पोर्टेंट है वो बता रहा हूँ मैं, because बहुत कम टाइम है यहाँ पे, ठीक है। Ideal ammeter has zero resistance, ये इम्पोर्टेंट है।
वोल्ट मीटर देख लेना क्या होता है, कैसे होता है, आर एस और आर जी का रिलेशन देख लेना। पोटेंशियोमीटर इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को सारा कुछ आना चाहिए, एप्लीकेशन ऑफ पोटेंशियोमीटर हर एक चीज़ में देख लेना, ठीक है। खास करके ये वाला ना, ये वाला फॉर्मूला याद रखना, ये वाला फॉर्मूला ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Ammeter and voltmeter can be graduated by potentiometer, ammeter and voltmeter can be calibrated by potentiometer. Meter bridge क्या होता है वो देख लेना, मीटर ब्रिज में कैसे पहले क्वेश्चंस पूछे जाते थे, ये दे देगा, ये दे देगा, ये दे देगा और आपसे ये पूछा जा सकता है, या आर दे देगा, पी क्यू दे देगा, एक हिसाब से पूछा जा सकता है, कुछ भी वो लोग पूछ सकते हैं, ठीक है। और ऐसे करके एक्स निकाल लेना, क्लियर है। Applying the condition for balanced Wheatstone bridge we get R Q equal to P X, X equal to R into Q divided by P, X equal to hundred minus L divided by L into R, clear है। फिर आता है कैपेसिटर, कैपेसिटर में देख लेना ये सारा कुछ स्फेयर से रिलेटेड, फिर parallel plate capacitor and spherical capacitor, series plate capacitor, series ने parallel plate capacitor and spherical capacitor, ये दो फॉर्मूला याद रखना। फिर energy equal to Q square by two C, Q square by two C energy, energy density देख लेना, Q is directly proportional to V, Q equal to C V। Normal सा इलेक्ट्रिक करंट में V equal to I R पढ़ते हो तो वहाँ पे क्या होता है, V is directly proportional to I और R आता है रेसिस्टेंस कांस्टेंट। उसी तरह से यहाँ पे C capacitance कांस्टेंट आता है और कुछ नहीं है, कैपेसिटर, कैपेसिटेंस ऑफ कैपेसिटर, ठीक है, गिवन रहेगा सारा कुछ। अब यहाँ पे एक और फॉर्मूला छूट रहा है, C equal to four pi epsilon naught epsilon R into R, R equal to radius of spherical conductor. Cylindrical capacitor पढ़ लेना कैसे क्या होता है, electric field intensity between the plate of capacitor equal to sigma by epsilon naught equal to V by D, sigma equal to surface charge density. Force experience by any plate of capacitor F equal to Q square by two A epsilon naught, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Distribution of charges on connecting two charge capacitors, ये देख लेना, जेईई मेंस में रिसेंटली पूछा गया है 2017 में, ठीक है, 2016, 17, 18 ऐसे करके पूछा गया है जेईई मेंस में, तो यहाँ से पूछा जा सकता है। चार्जेस पूछेंगे, क्यू पूछेंगे तो Q one dash Q two dash कैसे निकालते हैं वो आप लोग देख लेना। फिर heat loss during redistribution combination of capacitor series and parallel, charging and discharging again important है, चार्जिंग एंड डिस्चार्जिंग, ठीक है, चार्जिंग एंड डिस्चार्जिंग देख लेना। फिर टाइम कांस्टेंट क्या होता है ये सब नहीं पूछेगा, सिर्फ पढ़ लेना। कैपेसिटर विथ डाई इलेक्ट्रिक अगेन ये इंपॉर्टेंट है, capacitor with dielectric C equal to K epsilon naught A divided by D equal to K into C naught, ये 2017 का पेपर सॉल्व कर लेना, neet 2017 का पेपर सॉल्व कर लेना, एक क्वेश्चन आपको मिल जाएगा वहाँ से, ठीक है। ये सारा कुछ आप लोग अच्छे से पढ़ लेना। फोर्स ऑन डाइइलेक्ट्रिक देख लेना, पूछेगा नहीं, फोर्स ऑन डाइइलेक्ट्रिक देख लेना सिर्फ, नहीं पूछेगा ये। अल्टरनेटिंग करंट, अल्टरनेटिंग करंट में पावर से एक क्वेश्चन आने वाला है, power loss, power average, power RMS, कुछ भी पूछे पावर से एक क्वेश्चन आएगा, कंफर्म रखो, ठीक है। तो एक क्वेश्चन हो गया पावर, दूसरा क्वेश्चन होगा वो फॉर्मूला बेस्ड होगा, वो न्यूमेरिकल देगा जिसमें कैलकुलेशन आपको करना होगा, कैलकुलेशन अच्छे से करके जाना, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन क्या देता है, तीसरा क्वेश्चन जनरेटर दे देगा, जनरेटर में सेकेंडरी आउटपुट और इनपुट करके देता है, ठीक है, आउटपुट और इनपुट, ठीक है, वी आउटपुट और V input, V output, V input, I output, I input, I output और आई इनपुट ऐसे करके देगा, वो देख लेना। जनरेटर का दूसरा क्वेश्चन ये हो जाता है, ठीक है। सेकेंडरी एंड प्राइमरी भी बोलते हैं तो एस पी बी करके दे सकता है, I P I S B करके दे सकता है। रूट मीन स्क्वायर फार्मूला होता है, I R M S का बोलते हैं root is mean square. Power consumed on supplied in an AC circuit V M by root two into I M by root two cos phi equal to V R M S into I R M S into cos phi, ठीक है। कॉस फाई क्या चीज़ होता है, called power factor. Cos phi क्या होता है, power factor. Some definitions, definitions देख लेना। इंपीडेंस किसे बोलते हैं, इंडक्टिव रिएक्टेंस किसे बोलते हैं, X L equal to omega L, capacitive reactance किसे बोलते हैं, X G equal to one by omega C. Purely resistive circuit क्या होता है, प्योरली कैपेसिटिव सर्किट क्या होता है, फार्मूलाज क्या होते हैं, मेरे नोट्स पढ़ लेना, नोट्स में बहुत अच्छे से मैंने दे दिया है। करंट कब लीड्स करता है, कब लीक करता है वी से, ठीक है। Current leads by V C by pi by two, diagrammatically phasor diagram इसे बोलते हैं। इट इज रिप्रेजेंटेड एज, यहाँ पे लिखा हुआ है phasor diagram. Sine phi equal to ninety degree, P equal to V R M S into I R M S, cos phi equal to zero, ठीक है। क्लियर है ये चीज़। नोट्स एक बार पढ़ लेना, नोट्स में बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पूछा गया है 2016 ए आई पी एम टी या नीट बोल सकते हो आप लोग, फेज़ वन में पूछा गया है, कब लीड करता कब लैग करता। Magnetic effect of current and magnetic force on charge and current, सारे फार्मूलाज खास करके Biot Savart's law. Magnetic field due to straight wire क्या होता है, magnetic field due to infinite straight wire क्या होता है, और ये इंपॉर्टेंट है magnetic field due to circular loop, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। B equal to mu naught N I by two R. फिर सोलेनॉइड आता है, सोलेनॉइड अगेन इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन सोलेनॉइड से पूछा जाता है। फिर एम्पेयर्स लॉ देख लेना क्या होता है, B dot D L equal to mu naught I important है। Magnetic field due to long cylindrical shell पढ़ लेना। Magnetic force acting on a moving point charge, F equal to Q into V cross B.
और टाइम पीरियड पूछेगा, ये आएगा, ये क्वेश्चन आपका आएगा, पॉइंट नंबर नाइन आएगा। एक बात याद रखना है, यहाँ पे मैं बता देता हूँ कैसे आएगा। प्रोटॉन, ड्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, ड्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन से रिलेटेड वो लोग आपसे टाइम पीरियड पूछेगा। तो वहाँ पे जो चार्जेस होंगे, चार्जेस इन प्रोटॉन डिफरेंट होता है, चार्जेस इन ड्यूट्रॉन एक अलग होता है और चार्जेस इन ई, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स अलग होता है। तो वहाँ पे आप लोग अलग अलग क्यू पुट करना, जैसे क्यू डिफरेंट होगा टाइम पीरियड सबका डिफरेंट होगा, बिकॉज मास भी डिफरेंट होता है, ठीक है, मास भी तीनों में डिफरेंट होते हैं, ठीक है। तो टाइम पीरियड डिफरेंट हो जाएगा। रेशियो पूछ सकता है या किसका ज़्यादा होगा वो पूछ सकता है। तो पॉइंट नंबर नाइन इंपॉर्टेंट है, जेईई मेंस 2018 में पूछा गया है, कॉपी पेस्ट था क्वेश्चन जेईई मेंस 2002 या 3 का, आप लोग मैच करा सकते हो, ठीक है। तो neet 2021 के लिए पॉइंट नंबर नाइन इंपॉर्टेंट है। फिर आता है लॉरेंज, बोलते हैं इसे F equal to Q bracket में V cross B plus E, Lorentz force. Magnetic force acting on a current carrying F equal to B I L, parallel current carrying conductor state, ये पूछा गया था आपसे neet 2016 में और 17 में। तो ये याद रखना कैसे होता है, अगर सेम डायरेक्शन में तो रिपल्सन होगा या अट्रैक्शन होगा, अगर दोनों अपोजिट डायरेक्शन में तो क्या होगा, रिपल्सन या अट्रैक्शन। सेम डायरेक्शन में तो रिपल्सन होगा, अपोजिट डायरेक्शन में है तो अट्रैक्शन होगा। और फॉर्मूला क्या होता है, F equal to F equal to I L cross B, ठीक है, करंट का। अब दो आई कर दो तो क्या हो जाएगा बताओ, कमेंट में कमेंट करना, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, ठीक है। इलेवन नंबर में magnetic moment of current carrying loop देख लो, टॉर्क देख लो, torque again important, torque equal to M cross B. Magnetic field due to a single pole, magnetic field on the axis of magnet, magnetic field on equatorial axis, ये इंपॉर्टेंट है। B equal to mu naught by four pi cross sorry dot M by R cube. Magnetic field at a point P due to a magnet, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये याद रखना, ये याद रखना, बना लेना। पेपर बताता हूँ मैं, neet 2013, neet 2013 और 2014, इसका पेपर देख लेना, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आई पी एम टी हुआ करता था उस टाइम, इसमें क्वेश्चन दिया हुआ बार मैग्नेट से रिलेटेड, वो एंगल थीटा बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्लियर है, वो देख लेना। अब आता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में भी आपका इसमें सोलेनोइड, इसमें भी इम्पोर्टेंट है, चार्ज से रिलेट किया जाता है इसमें, ठीक है। अब पहले फॉर्मूला है magnetic flux phi equal to integral part of B dot D S. Faraday's law क्या बोलता है, E equal to minus D phi by D T. Lenz's law देख लेना, induced E M F due to rotation क्या होता है, B equal to B omega R square by two, fixed loop in a varying magnetic field, E equal to R by two D B by D T. Self inductance induction क्या होता है, इंपॉर्टेंट है, सेल्फ इंडक्शन अगेन ये भी इंपॉर्टेंट है, neet 2017 में पूछा गया है। इंडक्टर Energy stored half L I square, energy stored in an inductor half L I square. Growth of current in series R L circuit, growth and decay नहीं पूछेगा, ग्रोथ एंड डीके नहीं पूछेगा, पर फिर भी आप लोग पढ़ लेना ये, ठीक है। Decay and growth. Mutual inductance क्या होता है, N phi equal to M I equivalent self inductance series and parallel combination, normal से L equal to L one plus L two, parallel में one by L equal to one by L one plus one by L two, ठीक है। सिर्फ देखो जैसा रेसिस्टेंस में होता है वैसा इंडक्टेंस में होगा, सिर्फ फ़र्क कहाँ पे आता है, स्प्रिंग में। स्प्रिंग में क्या होता है, स्प्रिंग का जब आप टाइम पीरियड निकालते हो, अब उसमें सीरीज और पैरेलल करते हो, तो स्प्रिंग का सीरीज में क्या चीज़ हो जाता है, स्प्रिंग का सीरीज में हो जाता है one by R one plus one by R two, ठीक है, वन बाई आर इक्विवेलेंट ये स्प्रिंग में। और पैरेलल में क्या हो जाता है, R equal to R one plus R two. और जब रेसिस्टेंस और इंडक्टर में देखते हैं तो सीरीज में क्या होता है, R equal to R one plus R two and parallel में one by R equal to one by R one plus one by R two. और सेम होता है इंडक्टेंस में, जो कि आपको देखने मिल रहा है, L equal to L one plus L two and one by L equal to one by L one plus one by L two, ठीक है, क्लियर है। M equal to K into root under L one into L two, where K is called coupling constant and its value is less than or equal to one. अब ये जो मैं बता रहा था ये देख लेना, जनरेटर में जो होता है secondary and primary output input कुछ भी करके वो लोग पूछ सकते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है। L C oscillation omega square equal to one by L C, omega square equal to one by L C. Alternating current में एक चीज़ आपका छूट रहा है जो कि इन लोगों ने नहीं बताया, अल्टरनेटिंग करंट में बैंड विथ याद रखना, बैंड विथ करके एक दिया हुआ है डेल्टा ओमेगा, ये आप लोग देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। डेल्टा ओमेगा पूछा जा सकता है, आर से इसका क्या रिलेशन है, बस इतना पढ़ के रखना, ये इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट है हम लोगों का geometrical optics, reflection of light, angle I equal to angle R, normal से है, characteristic of images due to reflection by a plane mirror, ये सब पढ़ लेना। Relation between velocity of object and image, इस पे मैंने एक वीडियो भी डाल रखा, न्यूमेरिकल कराया उसमें, तो वो ना देखो, सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला याद रखना कि अगर इमेज मूव कर रहा है और मिरर रुका हुआ है, मिरर रेस्ट पे है, तो जो, जो इमेज, सॉरी, अगर ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, मिरर रेस्ट पे है, तो इसका जो इमेज बनेगा उसकी स्पीड क्या होगी, ठीक है, ऐसे करके क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर दोनों मूव कर रहे हैं, मिरर भी मूव कर रहे हैं और आपका ऑब्जेक्ट भी मूव कर रहा है, तो जो इमेज की वेलोसिटी होगी तब क्या होगी, ठीक है। तो वही सारा कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है, वो देख लेना। स्फेरिकल मिरर देख लेना, ये इंपॉर्टेंट है। मैग्नीफिकेशन किस में नेगेटिव होता है, किस में पॉजिटिव होता है, ये याद रखना। मैग्नीफिकेशन किस में नेगेटिव होता है, किस में पॉजिटिव होता है, याद रखना, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। फिर कॉम्बिनेशन देख लेना, combination of spherical mirror, combination of spherical mirror से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। अब और इसमें क्या है, न्यूटन्स फार्मूला देख लेना, न्यूटन्स फार्मूला इंपॉर्टेंट है। पावर देख लेना कैसे निकालते हैं। Longitudinal magnification equal to V two minus V one divided by U two minus U one, ठीक है। अब refraction of light mu equal to C by V, laws of refraction देख लेना, ये इंपॉर्टेंट है भैया, ये नीट के लिए इंपॉर्टेंट है। स्नेल्स लॉ भी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा है this is known as Snell's law. Sine i by sine r equal to N two by N one equal to V one by V two equal to lambda one by lambda two, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? यहाँ तक जितने इंपॉर्टेंट बताया मैंने, सिर्फ वो देखते जाओ, वो फॉर्मूला याद करते जाओ, क्वेश्चन आपका सॉल्व होते जाएगा, ठीक है। Deviation of a ray due to refraction पढ़ लेना, डेविएशन, एंगल ऑफ डेविएशन किसे बोलते हैं, ठीक है। Principle of reversibility of light rays, apparent depth and shift of submerged object, ठीक है। मछली की आँख पानी है, इसमें मछली है, उसकी आँख जो है वो बता दो कितना डिस्टेंस पे होगा, ठीक है, थोड़ा सा शिफ्ट कर जाता है। Refraction through a composite slab, JEE advance का सबसे फेवरेट क्वेश्चन है, जेई एडवांस का ये सबसे फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला देख लेना, ये पूछा जाता है। अपरेंट शिफ्ट आपसे पूछेगा, बहुत बेसिक है, बहुत एक लाइन में क्वेश्चन ये सॉल्व हो जाता है। फॉर्मूला पुट करना, सब चीज़ दिया हुआ रहेगा, लास्ट एन वन या एन टू आपसे पूछ लेगा, ठीक है। कुछ भी पूछ सकता है, एन थ्री भी पूछ सकता है, बट बाकी सारा कुछ N naught N two N one दे देगा तो एन थ्री पूछेगा, ऐसे करके क्वेश्चन बनाया जाता है। क्रिटिकल एंगल इंपॉर्टेंट है, total internal reflection point number two, ठीक है, ये होता है दूसरा इंपॉर्टेंट जो कि नीट में पूछा जा सकता है। प्रिज्म तीसरा इंपॉर्टेंट, प्रिज्म से लगातार क्वेश्चन 2016-15 में पूछा गया है, तो प्रिज्म अगेन इंपॉर्टेंट है। प्रिज्म 2017 में भी प्रिज्म से पूछा गया है। दो केसेस बनते हैं प्रिज्म में, तो दोनों केसेस पढ़ लेना, मेरे नोट्स देख लेना, नोट्स में बहुत अच्छे से सारा कुछ फॉर्मूला दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का कंडीशन देख लेना, light is incident on the interface of from denser medium, angle of incidence should be greater than the critical angle, I is greater than C. फिर यहाँ पे देख लो, ये सारा जो फॉर्मूला है ना, ये सारा फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, मार्क कर देता हूँ। डिस्पर्सन ऑफ लाइट देख लेना, डिस्पर्सन ऑफ लाइट किसे बोलते हैं, कॉचीज फॉर्मूला दिया हुआ है, ये देख लेना। एंगल ऑफ डिस्पर्सन प्रिज्म से related for prism of small a and with small I, theta equal to N V minus N R into A. Deviation of beam also called mean deviation, deviation ये देख लेना। डिस्पर्सिव पावर, डिस्पर्सिव पावर ये पूछा जा सकता है, ठीक है, डिस्पर्सिव पावर पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। अब फिर आता है combination of two prism, combination of two prism भी पूछ सकते हैं। प्रिज्म इंपॉर्टेंट है, प्रिज्म से रिलेटेड वो लोग कुछ भी पूछ सकते हैं। Refraction at a spherical surface lens maker formula, again ये थर्ड पॉइंट आपको मिलता है, N two by V minus N one by U equal to N two minus N one divided by R, ठीक है। Refractive at spherical thin lens, ये भी इम्पोर्टेंट है। अब एक सिल्वर नहीं दिया हुआ है, जैसे ऐसे रहता है और यहाँ पे सिल्वर कर दिया, ठीक है, सिल्वर कलरिंग बोलते हैं, या एक मिरर है वहाँ पे एक साइड में सिल्वर कलर से इसे पेंट कर दिया, तब क्या होगा। तो ऐसा इसमें आपको नहीं दिया हुआ है, बट मेरे नोट्स में आपको मिल जाएगा, तो वो देख लेना, ठीक है। इसमें सिर्फ लिखा है direct vision combination dispersion without deviation, deviation without dispersion, यही था आपका नीट 2016-17 का क्वेश्चन। फिर आप लोग maximum power in the M with distortion with will occur when, ये सब पढ़ लेना, ये सब क्वेश्चन आएंगे नहीं, सिर्फ पढ़ लेना। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन वगैरह देख लेना। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन में क्या आता है, सी एस इंपॉर्टेंट है, carrier swing, frequency modulation index, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और फिर डेविएशन रेडियो परसेंट मॉड्यूलेशन वगैरह देख लेना, ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें। फिर semiconductor, semiconductor P I P पे डला हुआ है वो देख लेना, उसके बाहर कुछ भी नहीं जाएगा, ठीक है। वीडियो डला हुआ है अठारह मिनट का वीडियो, वो देख लेना, नोट्स पढ़ लेना, काफ़ी है, मोर देन इनफ है। सेमीकंडक्टर में अब ये क्या क्या इंपॉर्टेंट है, ट्रांजिस्टर अच्छे से देख लेना, सी बी एम्पलीफायर न्यूमेरिकल पूछा जाता है इस पर। फिर आपका C E amplifier, A C current gain, B C beta C equal to delta I C by I B into V C equal to constant, D C current gain I C by I B, voltage gain पूछा जाता है, पावर गेन पूछा जाता है, ट्रांसडक्टेंस देख लेना, फिर relation between alpha and beta, ठीक है। तो इसमें बहुत कुछ नहीं दिया हुआ है, तो यहाँ तक क्लियर है। अब देखते हैं हम लोग लेंस मेकर फार्मूला ये बता दिया, कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज भी बता दिया, कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज इंपॉर्टेंट है, याद रखना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लो मार्क कर देता हूँ मैं, बिकॉज अभी रिसेंटली 2018 जेईई मेंस में ये पूछा गया, फिर नीट में कॉपी किया था, उसका कॉन्सेप्ट ही कॉपी करते हैं। अब आप सोचोगे कि डायरेक्ट क्वेश्चन कॉपी पेस्ट कर दे, तो वैसे करेंगे 15 क्वेश्चन होंगे 180 में, ठीक है। और 200 का अगर लेकर के चलते हो तो टोटल 25 क्वेश्चन होंगे 200 में, जो कि कॉपी पेस्ट होंगे। जैसे मतलब समझो बस उठाया उसे चिपकाया और दे दिया, ऐसे क्वेश्चन होते हैं, आप मैच करा सकते हो, जेईई मेंस और नीट में मिलते हैं। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट देख लेना, एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट बहुत आसान क्वेश्चन पूछा जाता है। अब जैसे कॉपी पेस्ट बता रहा हूँ मैं, जेईई मेंस 2017 में कॉपी पेस्ट किया गया था, तो वहाँ से सिर्फ वैल्यू जो है ना वो चेंज कर दिया गया था ए आई ट्रिपल ई 2002 का क्वेश्चन को, ठीक है। 2002 का क्वेश्चन कॉपी पेस्ट था जेईई neet 2017, 2017 में। क्लियर है। और वो क्या पूछा था, वेवलेंथ के बारे में, और वो वेवलेंथ क्या है, यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे आप लोगों को मिलेगा एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप में मैग्निफिकेशन, और हाँ ये आ जाओ रिजॉल्विंग पावर, रिजॉल्विंग पावर से वो क्वेश्चन था। इसमें two mu sine theta by lambda दिख रहा है ना, ये रिलेशन याद रखना माइक्रोस्कोप के लिए। और टेलीस्कोप के लिए क्या होता है, A by one point two two into lambda, ठीक है, ये दो चीज़ें याद रखना। आगे ये सारा कुछ पढ़ लेना, यहाँ पे जितने कुछ लिखे हैं कंपाउंड माइक्रोस्कोप में magnifying power, length of microscope, ये 2015 में पूछा गया, फिर 2016 में मैग्नीफाइंग पावर और कंपाउंड माइक्रोस्कोप से न्यूमेरिकल पूछा गया था, एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप से न्यूमेरिकल पूछा गया था। लेंथ ऑफ माइक्रोस्कोप देख लेना, टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप ये छोड़ दो, ये अगर नहीं भी करते हो तो कोई बात नहीं है, ये भी नहीं करते हो तो कोई बात नहीं है। Astronomical telescope and compound microscope याद रखना, ठीक है। और रिजॉल्विंग पावर बहुत इंपॉर्टेंट है। मॉडर्न फिजिक्स जितने भी फार्मूलाज है मेरे नोट से पढ़ लो, वहाँ पे सारा कुछ आपको मिल जाएगा, बहुत अच्छे अच्छे फार्मूला है, डिराइव खुद से भी डिराइव किया हुआ है। अब इंपॉर्टेंट क्या है, वर्क फंक्शन, पहला इंपॉर्टेंट वर्क फंक्शन, दूसरा photo electrons K E max equal to E into V S, stopping potential है। तीसरा इंपॉर्टेंट है H mu equal to W naught plus K max, H C by lambda equal to H C by lambda naught plus E V S, ठीक है। ये हो गया तीसरा इंपॉर्टेंट, स्टार मार्क करता हूँ यहाँ पे, जितने स्टार मार्क है वो आपको करके जाना है। एनर्जी देख लेना है, एनर्जी कैसे सॉल्व करते हैं, फिर ये सारा कुछ पढ़ लेना। F equal to I A by C, pressure equal to I by C, F equal to two I A by C, P equal to two I by C, ठीक है। Photon no transmission when light is incident perpendicularly, clear है। When light is incident at an angle theta with vertical, F जो है ना वो फोर्स है, 2015 ए आई पी एम टी में पूछा गया है इसके बारे में, इसलिए यहाँ पे फोर्स एंड प्रेशर की कहानी दे रखी है। De Broglie wavelength fourth number, तो ये देख लेना, lambda equal to H by M V equal to H by P equal to H by root under two M K E, ठीक है। Radius and speed of electron in hydrogen like atoms देख लेना कैसे क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है, ये आएगा, ये आएगा, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक ये आएगा, ऐसा मुझे लगता है ये आएगा। बाल्मर या लाइमन सीरीज में रिलेशन पूछेगा तो याद रखना Balmer and Lyman series, series में। और लास्ट लाइन क्या होता है ये भी देख लेना, लास्ट लाइन कैसे निकालते हैं, रेशियो पूछेगा, ठीक है। पाश्चन सीरीज भी वो लोग पूछ सकता है। The Lyman series is an ultraviolet and Paschen Brackett and Pfund series are in the infrared region, important line है। एनर्जी वो लोग नहीं पू-, पूछ भी सकते हैं, बट जो मेन है ना वो वेवलेंथ है आपका, ठीक है। तो, तो वेवलेंथ दिमाग में रखना, रेशियो पूछेगा और लास्ट लाइन ला, लाइमन और बाल्मर या पाश्चन सीरीज में रिलेशन या रेशियो, ठीक है। Total number of possible transition is N into N minus one divided by two four nth state.
If effect of nucleus motion is considered, Rn equal to 0.529 angstrom n square divided by Z. Angstrom मतलब 10 का पावर माइनस दस, ठीक है, क्लियर है। और energy equal to minus thirteen point six electron volt into Z square by N square. तो ये दोनों फॉर्मूला याद रखना आर एन और एनर्जी के लिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अब म्यू रिड्यूस्ड मास ये देख लेना, mass of nucleus, minimum wavelength 4, ये इंपॉर्टेंट है। फिर मोजेल्स लॉ ये भी इंपॉर्टेंट है, Mosel's law root under V equal to A into Z minus B. R का वैल्यू कैसे क्या निकालते हैं, एवरेज रेडियस ऑफ न्यूक्लियस में भी written as R naught equal to R, ये 2015 में पूछा गया, R equal to R naught into A the power one by three, ठीक है, क्यूब रूट बोलते हैं इसे। ये 2015 AIPMT में पूछा गया। बाइंडिंग एनर्जी 2015 AIPMT में पूछा गया, तो बाइंडिंग एनर्जी भी इंपॉर्टेंट है। अल्फा डीके, बीटा डीके इंपॉर्टेंट है, ये पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ तक इंपॉर्टेंट है, तो ये भी स्टार मार्क। इसमें क्यू की वैल्यू कैसे निकालते हैं, बाइंडिंग एनर्जी कैसे निकालते हैं, beta decay, alpha decay, beta plus decay, electron capture, ये सारा कुछ देख लेना, सारा क्वेश्चन है। फिफ्थ नंबर में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, N equal to N naught E the power minus lambda T. कब कब पूछा गया है, 2015, 16, 17, 15, 16, 17 लगातार 3 साल पूछे गए हैं और पहले बहुत बार पूछा गया है। नीट और AIPMT में मैक्सिमम 10 टाइम्स पूछा जा चुका है, ठीक है, मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा 10 बार ये लोग पूछ चुके हैं। एक्टिविटी ऑफ सैंपल अगेन, ये सारे चीज़ इंपॉर्टेंट है, कुछ भी वो लोग पूछ सकते हैं ना। हाफ लाइफ भी पूछा जाता है, हाफ लाइफ इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर एवरेज लाइफ, एवरेज मतलब टी हाफ, ठीक है, टी टू लिखा हुआ है, एवरेज मतलब T two equal to T half divided by zero point six nine three, clear है। देख लो यहाँ T average equal to T half divided by zero point six nine three. तो इस स्लाइड से एक क्वेश्चन neet 2021 में आने वाला है, कंफर्म रखो। ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन से दो क्वेश्चन ये स्लाइड से आपको आएगा, कंफर्म है, 200% कंफर्म है। ये स्लाइड से एक से दो क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मिनिमम 2 क्वेश्चन मुझे लग रहे हैं और मैक्सिमम 3 टू 4 क्वेश्चन पूछ सकते हैं। क्लियर है, सब चीज़ इंपॉर्टेंट है इसमें। Next radioactive nucleus, radioactive decay भी इंपॉर्टेंट होता है, one by T equal to one by T one plus one by T two. Radioactive nucleus can decay by two different process having half life T1 and T2 respectively. Effective half life of nucleus is given by 1 by T equal to 1 by T1 plus 1 by T2. अब देखते हैं वेव ऑप्टिक्स। वेव ऑप्टिक्स में देखो चार चीज़ें इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो यहाँ पे इंटेंसिटी, इंटेंसिटी, एम्पलीट्यूड और विड्थ, इसमें क्या रिलेशन है सबसे पहले यह, दूसरा है पोलराइजेशन, तीसरा है यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, और फोर्थ नंबर में ये देख लेना यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, ठीक है, ये देख लेना। और फोर्थ नंबर में आप लोगों का क्या है, फोर्थ नंबर में आप लोगों का डिफ्रैक्शन, ठीक है, क्या है डिफ्रैक्शन, बस यही पूछा जाएगा। पहला ये रिलेशन, दूसरा पोल, दूसरा आपका पोलराइजेशन, तीसरा Young's double slit experiment and fourth number में डिफ्रैक्शन। यही क्वेश्चन पूछे जाते थे, पूछे जाएंगे, कंफर्म है, ठीक है। अभी यहाँ पे देख लो सारे फॉर्मूलाज वगैरह देख लो कैसे क्या करना है। यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में देख लो, if D is very less compare to bigger D then lambda equal to D Y by D, ठीक है। और Y equal to N beta, N equal to zero plus minus one plus minus two आप लोग ले सकते हो फॉर मिनिमा, ठीक है। फॉर मिनिमा ये आपका पी मतलब वही जो ये मैंने डी बोला है वो वहाँ पे पी लिखा हुआ है, क्लियर है। फ्रिंज विड्थ कैसे निकालते हैं, beta equal to lambda D by D, here lambda is wavelength in medium. Highest order maxima के लिए देख लो, total number of maxima two N plus one, highest order of minima N maximum equal to D by lambda plus one by two, total number of minima equal to two into N maximum, clear है। अब यहाँ पे इंटेंसिटी ऑन स्क्रीन देख लेना, इंटेंसिटी इंपॉर्टेंट हमेशा से रहता है और ये 2017 में पूछा गया है। ये भी जेईई मेंस का कॉपी पेस्ट है, ये भी जेईई मेंस का कॉपी पेस्ट है, ठीक है। अब Young's double slit experiment with two wavelength lambda one and lambda two की कहानी दे रखी है, 2017 नीट में पूछा गया। ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस देख लेना, इंपॉर्टेंट है। ऑब्लिक्यू इंसिडेंस, अब यहाँ पे ये नहीं पूछेगा, ये सिर्फ पढ़ लेना, ये जेईई मेंस के लिए है, ये नीट के लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो ये पढ़ लेना, we obtain central maxima at point where delta P equal to zero और theta two minus theta, theta two equal to theta naught, theta two equal to theta naught, ठीक है। फिर thin film interference, thin film interference for interference in reflected light two mu D, destructive and constructive. Destructive क्या होता है, एन इंटू लैम्डा, और constructive N plus half into lambda. अगर एन की वैल्यू वन होती है तो लैम्डा हो जाएगा, एन की वैल्यू इधर वन पुट करते तो one by one plus two it means three by two. तो ये जब भी देखोगे तो ये क्या होगा, ये आपका हमेशा ऑड होगा, वन पॉइंट फाइव आएगा। अगर टू रखते तो ये टू लैम्डा हो जाएगा, और यहाँ पे अगर टू रखते तो two two four plus one five by two, यहाँ पे आएगा टू पॉइंट फाइव, ठीक है। हमेशा रेशनल ही फॉर्म में आएगा।
थ्री रखते हैं तो सिक्स सेवन आ जाएगा, मतलब थ्री पॉइंट फाइव। तो डिस्ट्रक्टिव कंस्ट्रक्टिव की कहानी याद रखना। For interference in transmitted light for constructive हो जाएगा N lambda, for destructive N plus one by two into lambda. अब आता है पोलराइजेशन की कहानी। पोलराइजेशन देख लेना, पोलराइजेशन ये पूछा गया है रिसेंटली, अभी 2018, 19, 20 में पूछा गया है। ऑप्टिकली एक्टिव ये नहीं पूछते, ये सिर्फ याद रखना, लॉ ऑफ मॉल्स या मॉलस जो भी बोलते हो, ठीक है। और ये वाला पॉइंट याद रखना, mu equal to tan theta Brewster angle, theta P plus theta R equal to 90 degree, reflected and refracted rays are mutually perpendicular, ठीक है। फिर इसमें डिफ्रैक्शन लास्ट में सेकेंडरी मैक्सिमा और मिनिमा कैसे कब होता है वो याद रखना, 2016, 15, 14, 13 सब में पूछा गया है। ये A sine theta equal to two M plus one divided by two four maxima, यार ऐसे होते हैं ना, ऐसे डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट ये रहता है, इसको डिस्टेंस डी विड्थ बोलते हैं, स्लिट का विड्थ कितना होता है, फिर यहाँ पे आकर के इमेज बनता है, ठीक है। और ये जो होता है ये डिस्टेंस कितना हो गया दोनों स्लिट में, ऐसे करके बनाते हैं। बस यही है, नॉर्मल सा पढ़े होगे तो चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पे ये सब चीज़ें देख लेना, डिफ्रैक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें। फिर sine theta equal to M lambda divided by A for minima, linear width of central maxima two D lambda by A, angular width of central maxima two lambda by A, सारे फार्मूलाज याद होने चाहिए। इंटेंसिटी कैसे निकालते हैं, रिजॉल्विंग पावर ये भी पढ़ लेना, रिजॉल्विंग पावर इसमें कैसे होता है। अब आता है ग्रेविटेशन। तो ग्रेविटेशन में क्या क्या देखना है, जितना इंपॉर्टेंट बताऊंगा सिर्फ उतना पढ़ के चल जाना, उसके बाद अब तक जितना कुछ बताया ना सिर्फ उतना करो। जैसे वेव ऑप्टिक्स में मैंने बताया, यही तीन क्वेश्चन है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है, ठीक है, यही सब पूछा जाएगा। तो वैसे जितना भी बताया ना उतना कर लो, सारा मैच करेगा आपके एग्जाम के पेपर में, ठीक है। Newton's law of gravitation, normal gravitation का फॉर्मूला देख लो, यहाँ पे ग्रेविटेशनल फील्ड देख लेना, ग्रेविटेशन फील्ड इंपॉर्टेंट है, ग्रेविटेशन पोटेंशियल, ग्रेविटेशन पोटेंशियल की फॉर्मूला याद रखना, रिंग वगैरह पढ़ लेना। फिर gravitational field is maximum at distance कहाँ पे होता है, R equal to plus minus eight divided by root two and it is minus two G M divided by three root three A square. Thin circular disc वगैरह देख लो, नॉन कंडक्टिंग सॉलिड स्फीयर देख लेना। देखो इलेक्ट्रोस्टैटिक और ग्रेविटेशन दोनों को कंबाइन किया जा सकता है, बस उसी का कॉम्बिनेशन है ये, और कुछ भी नहीं है। वहाँ पे चार्जेस रहते हैं, यहाँ पे आपका जी रहता है, क्लियर है। और mass M one and M two रहता है। Uniform thin spherical shell conducting solid sphere, variation of acceleration due to gravity, ये इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Effect of altitude and effect of depth, ये इंपॉर्टेंट है, ये सबसे पहला क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिलता है, ठीक है। Effect of depth G D equal to G into one minus D by R E, और ये वाला G into one minus two H by R E when H is very less compare to R, ठीक है। Height is very less compare to radius of earth. Effect of the surface of earth, G equal to G M E divided by R E square, hence G at pole is greater than G at equator. Satellite velocity और ऑर्बिटल वेलोसिटी देख लेना, ये बहुत अच्छे से नोट्स में पढ़ लेना, नोट्स आपको मिलेगा टेलीग्राम पे, सब कुछ मिलेगा नोट्स में, ये देख लेना, ठीक है। और फिर आता है when H is very less compare to R E then V naught equal to root under G R E, important है, 7.92 kilometre per second. Time period of satellite, again ये भी इंपॉर्टेंट है, time period of satellite, energy of a satellite important है। Kepler's law, law of area, Kepler's law देख लेना सारा कुछ, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। केपलर्स लॉ ये अच्छे से करके जाना, केपलर्स लॉ में तीन लॉज हैं, बहुत अच्छे से करके जाना, ठीक है। और इसमें बहुत कुछ नहीं दिया हुआ है, ये देख लेना। NEET 2016 फेज 1 में पूछा गया है क्वेश्चन, we का रिलेशन, वेलोसिटी का, स्पीड का, वेलोसिटी का रिलेशन किससे देखना, डेंसिटी से करके जाना, ठीक है। नोट्स में, मेरे नोट्स में पीआईपी टेलीग्राम पे चले जाओ, पीआईपी के नोट्स देख लो, सब कुछ मिल जाएगा आपको। जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ वो मैं बता रहा हूँ आपको यहाँ पे। अब देखते हैं fluid mechanics and properties of matter. तो ये सारा फॉर्मूला पढ़ लेना, ठीक है। इसमें इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी इंपॉर्टेंट होता है, बर्नौलीज थ्योरम इंपॉर्टेंट होता है, इलास्टिसिटी एंड विस्कोसिटी इंपॉर्टेंट है, Young's modulus of elasticity important है, ठीक है। स्टोक्स लॉ देख लेना, सरफेस टेंशन, सरफेस टेंशन में छोटे छोटे जो फॉर्मूलाज होते हैं वो देख लेना, कैपिलरी राइज वगैरह देख लेना, inside air bubble in liquid soap करके एक आता है, ठीक है, सोप करके एक न्यूमेरिकल पूछा जाता है, वो देख लेना, inside a bubble inside the drop, ये सारा कुछ सिर्फ देख लेना। क्वेश्चन वो लोग कम चांसेस से पूछेंगे, और जो क्वेश्चन आएगा वो आपका बर्नौलीज थ्योरम और इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी पे पूछा जाएगा, नहीं तो एक इलास्टिसिटी जो कि होगा यंग्स मॉडुलस इलास्टिसिटी और एक बल्क मॉडुलस, ठीक है, बल्क मॉडुलस भी देख लेना, ये इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट आप लोगों का साउंड वेव है। साउंड वेव अच्छे से कर लेना। साउंड वेव में क्या क्या करना है, तीन चार चीज़ें होगी साउंड वेव में। पहला स्पीड ऑफ साउंड, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल डिस्प्लेसमेंट ऑफ साउंड। फिर इसमें क्या आता है, फिर आता है यंग्स मॉडुलस से रिलेटेड, ये याद रखना, ये वाला फार्मूला, गामा सबका चेंज हो जाता है, मोनो एटॉमिक, डायटोमिक, ट्राई एटॉमिक सबके लिए गामा डिफरेंट होता है, ये सारा कुछ हम लोगों ने देख रखा है, ठीक है। Intensity of sound, loudness of sound, interference of sound देख लेना अच्छे से कैसे क्या होता है। फॉर कंस्ट्रक्टिव एंड डिसकंस्ट्रक्टिव के लिए देखना। If phi is due to path difference only then phi equal to two pi by lambda into into delta x. Condition for constructive interference delta x equal to n lambda, condition for destructive interference delta x equal to two n plus one into lambda by two. तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहाँ पे नॉर्मल नॉर्मल चीज़ें लिखी हुई है, closed organ pipe and open organ pipe. यहाँ पे टोटल तीन सवाल हैं, ठीक है, थ्री क्वेश्चंस यहाँ पे। पहला है closed organ pipe and open organ pipe, ठीक है, closed organ pipe and open organ pipe. दूसरा क्वेश्चन है बीट, बीट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। थर्ड क्वेश्चन है डॉपलर इफेक्ट, डॉपलर इफेक्ट से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फ्रीक्वेंसी से उन लोगों ने बहुत बार पूछ रखा है, तो अब क्या पूछ सकते हैं वो लोग, एपरेंट वेवलेंथ, ठीक है, वेवलेंथ से जेईई मेंस 2018 में पहला क्वेश्चन पूछा गया है डॉपलर इफेक्ट से। तो फ्रीक्वेंसी तो पढ़ो ही पढ़ो, बट वेवलेंथ पढ़ लेना। 2016 नीट में पूछा गया था फेज वन इको से रिलेटेड। तो इको मतलब क्या होता है, माउंटेन वगैरह या रिफ्लेक्शन होता है ना साउंड का, तो उसे कहते हैं इको, ठीक है। और ये रिफ्लेक्ट करके जब सुनाई देता है तो उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी, ये रहता है क्वेश्चन में। Electromagnetic wave Maxwell equation E dot D A equal to Q by epsilon naught, B dot D A equal to zero, E dot D L equal to minus D phi by D T. Faraday's law बहुत इंपॉर्टेंट है, एम्पियर्स मैक्सवेल लॉ देख लेना। फिर oscillating electric and magnetic field, ये इंपॉर्टेंट है, ये वाला E naught divided by B naught equal to C, ठीक है। और फिर P equal to U by C, energy transfer to a surface in a time T is U, magnitude of the total momentum delivered to this surface for complete absorption is P. Electromagnetic spectrum, radio, microwave, infrared light, ultraviolet, X-ray, gamma rays. Wavelength इसका देखना, वेवलेंथ पूछ सकता है कि इसका ज़्यादा रहता है या रीअरेंज करने दे देगा, मैक्सिमम टू मिनिमम या descending order, decreasing order, increasing order, ascending order, कुछ भी करके वो लोग पूछ सकते हैं। फिर error and measurement, error and measurement में सिग्निफिकेंट फिगर सबसे पहला इंपॉर्टेंट, दूसरा परमिसिबल एरर, ये दूसरा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भैया, ये वाला बहुत अच्छे से करके जाना, ठीक है। Plus minus A delta x by x, plus minus B delta y by y, plus minus C delta z by z. 2018 या 19, 2019 का पेपर सॉल्व कर लेना, नीट का समझ में आ जाएगा कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एरर्स इन एवरेजिंग एक्सपेरिमेंट्स देख लेना, एक्सपेरिमेंट्स भी इंपॉर्टेंट होते थे, अभी थोड़ा एक्सपेरिमेंट्स में नहीं पूछे जा रहे हैं। जेईई मेंस में कंटिन्यूअस एक्सपेरिमेंट पे ही वो लोग क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। स्क्रू गेज और वर्नियर कैलिपर्स से क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। फिर आता है प्रिंसिपल ऑफ कम्युनिकेशन, तो ये बहुतों के सिलेबस में है, बहुतों के सिलेबस में नहीं है, बट फिर भी देख लेना। Principle of communication, transmission from tower of height H क्या होता है, D R equal to root under two R H. Amplitude modulation, amplitude modulation देख लेना, पढ़ लेना, इसमें कॉन्सेप्चुअल पूछे जाएंगे।
और जेई मेंस का पेपर देख लेना, कॉपी पेस्ट वहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं। कॉपी पेस्ट मतलब टू कॉपी वहाँ से उठाया जाएगा और आपके क्वेश्चन पेपर में पेस्ट रहेगा। तो ये इम्पोर्टेंट है। साइड बैंड फ्रीक्वेंसीज वगैरह देख लेना, upper side band frequencies and lower side band frequencies. Band width क्या होता है, बैंड विथ देख लेना, band width. Power in A M waves P equal to V R M S square divided by R divided by R, R नहीं R. Carrier power, carrier power क्या होता है वो पढ़ लेना, P C equal to A C divided by root under two का whole square to the power whole square divided by R equal to C square divided by two R. तो ये कर लेना। फिर आता है total power of side band देख लेना, total power of side band, total power of A M wave. फिर आप लोग maximum power in the A M with distortion with will occur when, ये सब पढ़ लेना, ये सब क्वेश्चन आएंगे नहीं, सिर्फ पढ़ लेना। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन वगैरह देख लेना। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन में क्या आता है, सी एस इंपॉर्टेंट है, carrier swing, frequency modulation index, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और फिर डेविएशन रेडियो परसेंट मॉड्यूलेशन वगैरह देख लेना, ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें। फिर semiconductor, semiconductor P I P पे डला हुआ है वो देख लेना, उसके बाहर कुछ भी नहीं जाएगा, ठीक है। वीडियो डला हुआ है अठारह मिनट का वीडियो, वो देख लेना, नोट्स पढ़ लेना, काफ़ी है, मोर देन इनफ है। सेमीकंडक्टर में अब ये क्या क्या इंपॉर्टेंट है, ट्रांजिस्टर अच्छे से देख लेना, सी बी एम्पलीफायर न्यूमेरिकल पूछा जाता है इस पर। फिर आपका C E amplifier, A C current gain, B C beta C equal to delta I C by I B into V C equal to constant, D C current gain I C by I B, voltage gain पूछा जाता है, पावर गेन पूछा जाता है, ट्रांसडक्टेंस देख लेना। फिर relation between alpha and beta, ठीक है। तो इसमें बहुत कुछ नहीं दिया हुआ है, तो नोट्स पढ़ लेना, नोट्स के बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। सेमीकंडक्टर का नोट्स अब भी मैंने अपलोड कर रखा है, वो जा कर के देख लेना। आपको एक भी क्वेश्चन जो है ना बाहर नहीं जाएगा, तीन साल से नहीं गया तो अब भी नहीं जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे आप लोगों का होता है फिजिक्स कंप्लीट। अब देखो, अब बायो मैंने करा दिया, फिजिक्स करा दिया, कैम करा दिया, सब कुछ हंड्रेड परसेंट सिलेबस आपका कंफर्म कंप्लीट रहता है। अब आपको करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ एन सी ई आर टी पे फोकस करनी है और फिजिक्स के न्यूमेरिकल जितने सॉल्व कर सकते हैं, जितना फॉर्मूला आप लोग याद कर सकते हो उतना फॉर्मूला याद करो। कुछ दिन बचे हुए हैं, कुछ दिन में आप लोग सिर्फ कैम में एन सी ई आर टी पढ़ो, बायो में एन सी ई आर टी पढ़ो और फिजिक्स में क्या करो, फिजिक्स में न्यूमेरिकल सॉल्व करो, डेली पचास न्यूमेरिकल लगाओ, ठीक है। और जितने फॉर्मूलाज है वही पढ़ो, अब कुछ भी नया नहीं पढ़ना, जो कुछ छूट गया वो छूट गया, जो कुछ रह गया वो सिर्फ उसे और थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करो, ठीक है। जो छूट गया ना अब वो समझो कि छूट गया, अब उतना आपके पास टाइम नहीं है, एक वीक या आठ दिन में आप लोग पूरा कवर कर लोगे। तो जो आठ दिन बचे हुए जितना कुछ पढ़ा है उसे बार बार रिवाइज करो। पैंतालीस के पैंतालीस क्वेश्चन नहीं भी बनाओगे ना तो चलेगा। अगर प-, पाँच क्वेश्चन छूट जाता, अगर दस क्वेश्चन भी छूट जाता फिजिक्स में, तीस या thirty five, thirty five question solve करके आते हो करेक्ट तो भी काफ़ी है, काफ़ी है, ठीक है। बायो में 360 में 360 आएगा, बायोलॉजी डोजेस काफ़ी है उसके लिए। कैम में भी बहुत अच्छा स्कोर करके आओगे आप लोग, सारा कुछ हम लोगों ने कवर कर लिया है। बचता फिजिक्स, फिजिक्स में 35 भी कर लोगे 600 पार है, ठीक है। So thanks and best of luck for your exam. अच्छे से एग्जाम देना, फोड़ के आना इस बार और अच्छा होगा, ठीक है, पक्का अच्छा होगा।